अफ्रीका महाद्वीप को जो जल संधियाँ अलग करके एक स्थल खंड के रूप में महाद्वीप बनाती हैं, वो प्रमुख हैं। उनमें सबसे प्रमुख है जिब्राल्टर जल संधि। ये आप देख रहे हैं जिब्राल्टर जल संधि, जो कि जो स्पेन, जो कि यूरोप का देश है, और मोरक्को, जो कि अफ्रीका देश है, अफ्रीकन देश है, इन दोनों को अलग करती हैं और अटलांटिक महासागर और ये मेडिटेरियन सी यानी कि भूमध्य सागर इसको जोड़ती है। क्योंकि जिब जिब जल संधियाँ का मतलब होता है कि जो दो स्थल खंडों को अलग करें और जो दो जल धाराओं को जोड़ें वो जल संधियाँ कहलाती हैं। तो ये क्योंकि ये दो जल धाराओं भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है और यूरोप और एशिया, यूरोप और अफ्रीका महाद्वीप को अलग करती है, तो इसलिए जिब्राल्टर, जिसे इसे भूमध्य सागर की कुंजी भी कहा जाता है। दूसरा जो अफ्रीका महाद्वीप को विशेषता अलग करता है, आप देख रहे हैं कि भूमध्य सागर जो कि पूरे यूरोप के क्षेत्र को और लगभग लगभग कुछ यूरेशियाई क्षेत्रों को भी अलग करता है। मेडिटेरियन सी अफ्रीका महाद्वीप को यूरेशिया और यूरोप के देशों से अलग करता है अफ्रीका को। दूसरा है इस स्वेज कैनाल। स्वेज कैनाल यानी कि स्वेज नहर जो है ये सिनाई प्रायद्वीप के सहारे जो है ये एशिया और अफ्रीका को अलग करती है सिनाई प्रायद्वीप के द्वारा। इसके अलावा अगर हम बात करें दूसरा तो एक लाल सागर है। लाल सागर ये भी हमें एशिया यानी कि अरब कंट्रीज जो हैं, सऊदी अरबिया, यमन, कुवैत, इन यहाँ से लाल सागर के द्वारा मिस्र, सूडान के जो इरिट्रिया, सोमालिया, ये जो अफ्रीकी देश हैं यानी अफ्रीका अलग होता है। रेड सागर जो है यानी लाल सागर अरब सागर से जुड़ता है वो अदन की खाड़ी के द्वारा। अदन की जो खाड़ी है उसके द्वारा लाल सागर और अरब सागर का मिलन होता है, इसकी जलधाराएं जुड़ती हैं। जबकि लाल सागर जो है एशिया और अफ्रीका को अलग करता है। दूसरा है अरब सागर।
अरब सागर भी इसके अफ्रीका महाद्वीप को सेपरेट करता है। तो ये कुछ ऐसे महत्वपूर्ण चैनल हैं, जलसंधियां हैं, जो कि अफ्रीका महाद्वीप को अलग करती हैं। आप देख रहे हैं कि अफ्रीका महाद्वीप के पूर्वी भाग में हिंद महासागर है, जबकि पश्चिमी भाग में साउथ अटलांटिक ओशन।